We will discuss about sexual reproduction. तो सेक्सुअल reproduction के बारे में अभी तक हम लोगों ने एसेक्सुअल reproduction देखा कि सिंगल पेरेंट इन्वॉल्वमेंट होता है, लेकिन involvement of two individual before a new generation can be created, then this condition is called sexual reproduction. यानी कि सेक्सुअल reproduction का मतलब है जिसमें टू पेरेंट या टू इंडिविजुअल इन्वॉल्व हो न्यू जनरेशन के क्रिएशन के लिए, तो वहाँ पे हम लोग बोलेंगे कि ये सेक्सुअल reproduction है। जैसे नॉर्मली आप लोग देखते हैं काव है, हेन है, काऊ है, चिकन है, मतलब इसमें मेल और फीमेल जब तक दोनों नहीं होंगे तब तक ये चीज़ न्यू जनरेशन नहीं डेवलप होगी। तो इसमें both sexes male and females are needed to produce new generation. अब सवाल ये है कि ठीक है, ऐसा सेक्सुअल reproduction होता है, न्यू जनरेशन, उसमें मेल और फीमेल दो इंडिविजुअल इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन इससे फ़ायदा क्या है, क्यों ये ज़रूरी है, क्यों एसेक्सुअल मोड ऑफ reproduction भी से भी तो हो सकता था ये चीज़। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग इस प्रोसीजर को समझ लें तो फिर हम और समझ पाएंगे। तो creation of two new cells from one involve in copying of DNA as well as cellular apparatus. आप लोग अभी डीएनए के रेप्लिकेशन और सेल डिवीजन के बारे में हमने आपको बताया था। सेल डिवीजन का मतलब होता है one cell form two cell, cell divide होकर के एक cell divide in one cell divide into two, that is called cell division, या two into four, four into eight, it's है ना, तो ई टी सी। इस तरह से कहने का मतलब जब एक सेल दो सेल में डिवाइड हो जाती है, दो सेल फॉर्म बना लेते हैं, उसी को सेल डिवीजन बोलते हैं। डिवीजन जैसे आप लोग डिवीजन करते हैं, कोई चीज़ लिया, कोई उसको दो हिस्से में डिवाइड कर दिया तो डिवीजन हो गया। तो इसी तरह सेल भी डिवाइड होके एक सेल से दो सेल बनती है। और कोई तरीका तो है नहीं, सेल से ही सेल बनेगी, अचानक से कोई अलग से तो चीज़ आ नहीं जाएगी। तो सेल डिवाइड होकर के न्यू सेल का फॉर्मेशन करती है। और इस प्रोसेस में हमने बताया था कि डीएनए की कॉपिंग भी होती है, है ना, क्योंकि हर सेल में डीएनए होना जरूरी है। तो सेल अगर डिवाइड हो रही है तो डीएनए भी डिवाइड होना चाहिए, कॉपिंग होनी चाहिए, जिसको कि हम लोग डीएनए रेप्लिकेशन बोलते हैं। डीएनए रेप्लिकेशन के बारे में आप इलेवेंथ क्लास में डिटेल में पढ़ेंगे कि कैसे प्रोसीजर होती है पूरी, लेकिन आप यहाँ पे इतना जानिए कि डीएनए क्रोमोसोम के अंदर डीएनए होता है और डीएनए भी एक से दो, दो से चार, जैसा कि हमने आपको बताया भी था, बनता रहता है और वही फिर वो one cell to next cell में पास होता रहता है। तो इस तरह से ये भी चीज़ मैंने वहाँ डिस्कस किया था कि जो डीएनए की कॉपिंग होती है, एक से दो, दो से चार डीएनए बनते हैं, उसमें ये ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल एग्जैक्टली सेम हो, उसमें कुछ ना कुछ वेरिएशन होता है, ठीक है। तो वेरिएशन होने की वजह से थोड़ा बहुत डिफरेंस उसमें आता है, लेकिन अगर ये डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो तो क्या होगा, फिर वो सेल डाई कर जाती है, सेल में बहुत सारा ज़्यादा चेंजेस होने की वजह से वो सर्वाइव नहीं कर पाता है।
तो अब हम लोग अगर सेक्सुअल reproduction की बात करें तो हम देखते हैं कि इसमें टू इंडिविजुअल इन्वॉल्व होते हैं और दोनों में कुछ ना कुछ वेरिएशन होता है। तो जो हमें कंबाइंड इफेक्ट मिलता है वेरिएशन का, तो अब जो वेरिएशन मिलेगा वो पहले से ज़्यादा वेरिएशन होगा। तो सेक्सुअल reproduction का जो मेन रीज़न है वो ये वेरिएशन ही है। ये इसका सबसे ज़्यादा बड़ा बेनिफिट यही होता है सेक्सुअल reproduction का कि हमको ज़्यादा वेरिएशन मिलता है। और दूसरी चीज़, वेरिएशन ज़्यादा होने के बावजूद ये सेल इसमें डाई नहीं होती, सर्वाइव सर्वाइवल होता है इनका, इसलिए कि वो जो दो, दोनों वेरिएशन आ रहे हैं वो ऐसे इंडिविजुअल से आ रहे हैं जो ऑलरेडी सर्वाइव कर रहे हैं, तो उनके नस ऐसे इंडिविजुअल का सर्वाइवल का चांस हंड्रेड परसेंट होता है, क्योंकि ऑलरेडी वो कैरेक्टर्स या वो वेरिएशन के साथ वो एनिमल्स जो दो इंडिविजुअल हैं, जो दो पेरेंट हैं, वो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो अगर वो अगले प्रोगेनी में, अगले जनरेशन में वो कैरेक्टर्स या वो वेरिएशन पास होते हैं तो उसके साथ जो नेक्स्ट जनरेशन होगी वो भी फुल्ली सर्वाइव करेगी। जबकि अगर एक इंडिविजुअल में अगर वेरिएशन ज़्यादा होता है तो हम देखते हैं कि वो कई बार सर्वाइव नहीं कर पाता, सेल डाई कर जाती है। लेकिन अगर अलग अलग इंडिविजुअल में वो चीज़ें हैं और वो ऑलरेडी सर्वाइव कर रहा है तो फिर क्या होगा, वो फिर अगले जनरेशन में भी उसके सर्वाइवल के पूरे पूरे चांस रहेंगे और हमें न्यू वेरिएंट भी मिल जाएगा। तो कंबाइंड वेरिएशन हमें मिलेगा। तो कंबाइनिंग, यहाँ पे आप देख रहे हैं, combining variation from two or more individual would thus create new combination of variants और each combination would be novel, है ना। और ये कॉम्बिनेशन जो मिलेगा हमको, नया जो कॉम्बिनेशन मिलेगा वो नॉवेल होगा, क्योंकि ऑलरेडी सेलेक्टेड इसमें वेरिएंट्स हमको मिलेंगे। तो टू पेरेंट्स से जो हमें वेरिएशन मिल रहा है वो ऑलरेडी सेलेक्टेड है। सिलेक्टेड का मतलब कि वो ऑलरेडी सर्वाइवल के लिए अप्रोप्रिएट है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो उसके साथ न्यू इंडिविजुअल आसानी से सर्वाइव कर सकता है, उसकी वजह से कोई समस्या नहीं आएगी। तो सेक्सुअल reproduction का फ़ायदा ये हुआ कि दो इंडिविजुअल का जो वेरिएशन था वो अब कंबाइंड हो गया और एक न्यू वेरिएंट का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो इस तरह से सेक्सुअल reproduction में जो sexual mode of reproduction incorporate such a process of coming from two different individual during reproduction. तो कहने का मतलब कि सेक्सुअल reproduction में ये दोनों वेरिएशन क्या होते हैं, कंबाइंड हो जाते हैं। तो कंबाइंड इफेक्ट हमें मिलता है और ज़्यादा वेरिएशन मिलता है और ज़्यादा इससे डेवलपमेंट होता है न्यू स्पीसीज का, न्यू जनरेशन का, तो उसका अच्छा इफेक्ट मिलता है। इसके बाद इसमें एक डिफ़िकल्टी और एक समस्या और आती है कि न्यू जनरेशन में जो कम्बिनेशन है डीएनए कॉपीज का, है ना, वो अगर डीएनए दोनों के मिल जाए, जैसे किसी ह्यूमन में मान लीजिए 42, 46 क्रोमोसोम है, तो एक उसमें और 46 क्रोमोसोम मिल जाए तो टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितना हो जाएगा, 92 हो जाएगा। लेकिन जनरल ऐसा होता नहीं है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि कोई ऐसी मैकेनिज्म हो जो फ्यूजन से पहले, फर्टिलाइजेशन से पहले जो क्रोमोसोम का नंबर है या जो डीएनए का मटेरियल है उसको हाफ कर दे, आधा कर दे। तो इसके लिए कुछ ऑर्गन्स होते हैं, इस कुछ स्पेशलाइज्ड टिश्यू होते हैं, ठीक है, और उसके अंदर एक लाइनिंग ऑफ सेल्स होती है जो कि ऐसे क्रोमोसोम का या ऐसे सेल्स का फॉर्मेशन करती है जिसके अंदर क्रोमोसोम का नंबर और डीएनए का जो अमाउंट होता है वो हाफ रहता है। खास करके क्रोमोसोम का नंबर उसमें हाफ रहता है। और एक ये यहाँ पे ये भी कैसे डेवलप होता है, जो लाइनेज ऑफ सेल है उसके अंदर एक सेल डिवीजन होता है। तो नॉर्मली जो सेल डिवीजन होता है उसमें आपने देखा कि जितना डीएनए पहले है उतना ही डीएनए उसमें बनता है और क्रोमोसोम का नंबर भी सेम होता है। लेकिन इस तरह के सेल डिवीजन में जो क्रोमोसोम का नंबर है वो हाफ हो जाता है और ऐसे सेल डिवीजन को हम लोग मियोसिस बोलते हैं। नॉर्मल जो सेल डिवीजन होता है उसको माइटोसिस बोलते हैं, लेकिन इस तरह के सेल डिवीजन को हम लोग मियोसिस बोलते हैं। अब मियोसिस माइटोसिस क्या है इसके बारे में हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ये इलेवेंथ की चीज़ है और बहुत लेंदी प्रोसेस है, इसको हम एक लाइन में नहीं समझा सकते। बस आप इतना याद रखिए कि माइटोसिस में सेल डिवीजन होता है तो एक सेल से दो सेल बनती हैं और क्रोमोसोम का नंबर सेम होता है। लेकिन मियोसिस में जब सेल डिवीजन होता है तो एक सेल से दो सेल, दो सेल से चार सेल बनती है, लेकिन उसमें क्रोमोसोम का नंबर एक हाफ हो जाता है, ठीक है। तो जैसे ह्यूमन का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है मान लीजिए, तो उसमें क्या होगा, टेस्टिस और ओवरी होती है, उसके अंदर स्पर्म सेल और एक सेल का फॉर्मेशन होता है। तो स्पर्म का जो नंबर होता है, स्पर्म में जो क्रोमोसोम का नंबर होता है वो 23 होता है इंस्टीड ऑफ 46। उसी तरह से ओवरी के अंदर जो ओवम फॉर्मेशन होता है उसके अंदर भी क्रोमोसोम का नंबर 23 होता है इंस्टीड ऑफ 46। अब 23 23 मिलेंगे तो 46 मेंटेन हो जाएगा। तो सेक्सुअल reproduction में ये इस चीज़ का भी ध्यान रखा गया है कि क्रोमोसोम का नंबर डबलिंग ना होने पावे टू सेल के फ्यूजन की वजह से, क्योंकि यहाँ पे सेल जो होती है मेल और फीमेल गैमीट जो होती हैं वो फ्यूज होती हैं और फ्यूज होकर के एक नई सेल बनाती हैं जिनको कि हम लोग जाइगोट कहते हैं, और वो जाइगोट डेवलप होकर के फिर बनाता है एम्ब्रियो, और एम्ब्रियो से फिर पूरी बॉडी का फॉर्मेशन होता है। तो कहने का मतलब ये है कि एक कोई ऐसी प्रोसीजर होनी चाहिए, एक कोई ऐसा स्पेसिफिक सेल्स होनी चाहिए, एक स्पेस, ऐसा स्पेसिफिक ऑर्गन होना चाहिए जहाँ पे ऐसी सेल्स का फॉर्मेशन हो, ऐसे गैमेट्स का फॉर्मेशन हो जो कि जिसमें क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाए। तो इस तरह से डीएनए का मटेरियल, डीएनए का जो नंबर है वो भी हाफ हो जाएगा, ठीक है। डीएनए मटेरियल अमाउंट जो है उसका वो हाफ हो जाएगा। तो कुल मिला के हाफ और हाफ मिल करके वन होना चाहिए, ये पूरी इसमें प्रोसेस होती है। तो सेक्सुअल reproduction जो मेनली होता है दो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसका जो मेन पर्पज है वो मोर वेरिएशन है, है ना, more variation and more more adaptability in the environment.
वेरिएशन ज़्यादा होने के बावजूद एनवायरनमेंट में ये बेटर अडाप्ट कर पाता है, क्यों इसमें सेल डाई होने के चांस नहीं रहते, क्योंकि उसमें वही करेक्टर जा रहे हैं जो ऑलरेडी किसी इंडिविजुअल में हैं और वो प्रॉपर बेटर सर्वाइव कर रहा है, इसीलिए उसके फेल होने के या उससे कोई डिफॉर्मिटी आने के चांस बहुत कम होते हैं। तो इस तरह से सेक्सुअल reproduction का ये बेनिफिट है, वेरिएशन, मोर वेरिएशन। और दूसरी चीज़ यहाँ पे क्रोमोसोम का नंबर कैसे मेंटेन रहता है, ये चीज़ भी आप समझ गए होंगे, क्योंकि जो मेल और फीमेल गैमीट का फॉर्मेशन होता है उसमें क्रोमोसोम का नंबर बाकी जो बॉडी के अंदर सेल्स हैं उससे हाफ होता है, और जब मेल और फीमेल गैमीट फ्यूज होंगे तो वापस से उतना ही मेंटेन हो जाएगा। तो इस तरह से ये पूरी प्रोसीजर होती है।